Hello friends, welcome to Ps Art. I am Leena Jain. For learning Photoshop from basics to advanced, please subscribe to this channel and press the bell icon to get daily videos.
आज का हमारा टॉपिक है how to create digital marketing agency visiting card in Photoshop. तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले फाइल मेन्यू में जाएंगे, न्यू पे क्लिक करना है और यहाँ पे पिक्सल्स की जगह इंच सेलेक्ट करना है और यहाँ पे विड्थ 3.5 रखेंगे और हाइट 2 रखना है, रिजोल्यूशन 300 रखेंगे, कलर मोड आरजीबी कलर सिलेक्टेड है, बैकग्राउंड कंटेंट्स व्हाइट सिलेक्टेड है। इसके बाद ओके पे क्लिक करना है। अब इसे स्क्रीन में फिट करने के लिए कंट्रोल की को होल्ड करते हुए जीरो की प्रेस करेंगे। अब हमें यहाँ पे रेक्टेंगल बनाना है, यहाँ से रेक्टेंगल टूल सिलेक्ट कर लेंगे और फिर यहाँ पे रेक्टेंगल बना लेंगे। अब हमें इसका कलर चेंज करना है तो इसके लिए यहाँ पे क्लिक करना है और फिर यहाँ पे क्लिक करेंगे और अब यहाँ पे हैश कोड टाइप कर लेंगे 348 FF। इसके बाद ओके पे क्लिक करना है और फिर एंटर की प्रेस करेंगे। इसके बाद कंट्रोल की को होल्ड करते हुए टी की प्रेस करेंगे और इसे यहाँ पे सेट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करना है और अब एक रेक्टेंगल यहाँ पे बनाना है। अब हमें इसका कलर चेंज करना है तो इसके लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे और ब्लैक कलर सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद एंटर की प्रेस करना है और फिर कंट्रोल की को होल्ड करते हुए टी की प्रेस करना है और इसे यहाँ पे सेट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करना है और फिर रेक्टेंगल टू पे राइट क्लिक करना है और यहाँ से ब्लेंडिंग ऑप्शन सिलेक्ट करना है और अब यहाँ से ड्रॉप शेडो सिलेक्ट करना है। यहाँ पे ब्लेंड मोड मल्टीप्लाई रखेंगे, कलर ब्लैक रखना है, ओपेसिटी 75% रखेंगे, एंगल 120 डिग्री रखना है, यूज ग्लोबल लाइट को चेक रखेंगे, डिस्टेंस यहाँ पे कम करनी है 10 पिक्सल कर लेंगे और साइज 15 पिक्सल करना है। इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे और फिर रेक्टेंगल टूल है वहां पे राइट क्लिक करेंगे और यहाँ से राउंडेड रेक्टेंगल टूल इसे सेलेक्ट करना है और यहाँ पे रेडियस 100 पिक्सल रखेंगे। अब हम यहाँ पे क्रिएट कर लेंगे रेक्टेंगल। अब हमें इसका कलर चेंज करना है तो इसके लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ से ये वाला कलर सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद एंटर की प्रेस करना है और फिर कंट्रोल की को होल्ड करते हुए टी की प्रेस करेंगे और इसे यहाँ पे सेट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे। अब हमें इसकी डुप्लीकेट लेयर बनानी है तो इसके लिए कंट्रोल की को होल्ड करते हुए जे की प्रेस करना है और फिर कंट्रोल की को होल्ड करते हुए टी की प्रेस करेंगे और इसे यहाँ पे सेट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे और अब हमें इसकी एक और डुप्लीकेट लेयर बनानी है तो इसके लिए कंट्रोल की को होल्ड करते हुए जे की प्रेस करना है और फिर कंट्रोल की को होल्ड करते हुए टी की प्रेस करेंगे और इसे यहाँ पे सेट कर लेंगे।
इसके बाद यहाँ पे क्लिक करना है और फिर शिफ्ट की को होल्ड करते हुए राउंडेड रेक्टेंगल वन पे क्लिक करना है। आप देख सकते हैं ये तीनों लेयर सिलेक्ट हो गई। अब हम कंट्रोल की को होल्ड करते हुए टी की प्रेस करेंगे और इसे लेफ्ट एरो की से थोड़ा सा लेफ्ट में सेट कर लेंगे। ये इस तरह से सेट करने के बाद यहाँ पे क्लिक करना है और अब राउंडेड रेक्टेंगल टूल है, वहां पे राइट क्लिक करेंगे और यहाँ से कस्टम शेप टूल इसे सेलेक्ट करना है। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ से सर्कल वाला शेप सिलेक्ट करना है। इसके बाद एंटर की प्रेस करेंगे और अब यहाँ पे क्रिएट करना है। अब हमें इसका कलर चेंज करना है तो इसके लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे और व्हाइट कलर सिलेक्ट करना है। इसके बाद एंटर की प्रेस करेंगे। इसकी हाइट आप देख सकते हैं 59 पिक्सल है, तो यहाँ पे विड्थ 58 है, तो इसे भी हम 59 कर लेंगे। इसके बाद एंटर की प्रेस करना है और फिर कंट्रोल की को होल्ड करते हुए टी की प्रेस करेंगे और इसे यहाँ पे सेट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे। अब हमें इसकी डुप्लीकेट लेयर बनानी है तो इसके लिए कंट्रोल की को होल्ड करते हुए जे की प्रेस करेंगे। आप देख सकते हैं डुप्लीकेट लेयर बन गई। अब हम कंट्रोल की को होल्ड करते हुए टी की प्रेस करेंगे और इसे सेट कर लेंगे नीचे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करना है। तो हमें इसकी एक और डुप्लीकेट लेयर बनानी है तो इसके लिए कंट्रोल की को होल्ड करते हुए जे की प्रेस करना है और फिर कंट्रोल की को होल्ड करते हुए टी की प्रेस करेंगे और इसे सेट कर लेंगे नीचे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे और फिर यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ से फोन का आइकन सिलेक्ट करना है। इसके बाद एंटर की प्रेस करेंगे और अब यहाँ पे क्रिएट कर लेंगे। अब हमें इसका कलर चेंज करना है तो इसके लिए यहाँ पे क्लिक करना है और ब्लैक कलर सिलेक्ट करना है। इसके बाद एंटर की प्रेस करेंगे और फिर कंट्रोल की को होल्ड करते हुए टी की प्रेस करेंगे और इसे यहाँ पे सेट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करना है और फिर यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ से मेल का आइकन सिलेक्ट करना है। इसके बाद एंटर की प्रेस करेंगे और अब यहाँ पे क्रिएट कर लेंगे और फिर कंट्रोल की को होल्ड करते हुए टी की प्रेस करना है, इसे यहाँ पे सेट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे और अब यहाँ पे लोकेशन का आइकन सेट करना है तो फोल्डर से इसे ड्रैग करेंगे और फोटोशॉप में लाके इसे ड्रॉप करना है। अब हमें इसकी साइज कम करनी है तो ऑल्ट और शिफ्ट की को होल्ड करते हुए कॉर्नर से ड्रैग करेंगे अंदर की तरफ और इसे यहाँ पे सेट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे। अब हमें यहाँ पे टेक्स्ट टाइप करना है तो इसके लिए यहाँ से टाइप टूल सिलेक्ट करना है। फॉन्ट आप देख सकते हैं मॉन्टसेराट करके जो फॉन्ट है वो यूज कर रही हूँ मैं, आप चाहे तो कोई भी फॉन्ट यूज कर सकते हैं। तो जो भी फॉन्ट आपको यूज करना है उसे सिलेक्ट कर लेना है और फिर यहाँ पे क्लिक करेंगे और अब कंपनी का कॉन्टेक्ट नंबर टाइप कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करना है। अब हमें टेक्स्ट की साइज कम करनी है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ से एट पीटी सिलेक्ट करना है। इसके बाद कंट्रोल की को होल्ड करते हुए टी की प्रेस करेंगे और इसे यहाँ पे सेट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे ईमेल एड्रेस टाइप कर लेंगे।
इसके बाद यहाँ पे क्लिक करना है और फिर कंट्रोल की को होल्ड करते हुए टी की प्रेस करेंगे और इसे यहाँ पे सेट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे एड्रेस टाइप कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे और फिर कंट्रोल की को होल्ड करते हुए टी की प्रेस करना है और इसे यहाँ पे सेट करना है। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे और फिर यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे नाम टाइप कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो हमें इसकी साइज बढ़ानी तो यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ से 12 पीटी सिलेक्ट करना है। इसके बाद कंट्रोल की को होल्ड करते हुए टी की प्रेस करेंगे और इसे यहाँ पे सेट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे डेजिग्नेशन टाइप कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करना है। तो हमें इसकी साइज कम करनी है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ से 8 पीटी सिलेक्ट करना है और फिर यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ से रेगुलर सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद कंट्रोल की को होल्ड करते हुए टी की प्रेस करेंगे और इसे यहाँ पे सेट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे। अब हमें यहाँ पे कंपनी का लोगो सेट करना है तो फोल्डर से इसे ड्रैग करेंगे और फोटोशॉप में लाके इसे ड्रॉप करना है और फिर ऑल्ट और शिफ्ट की को होल्ड करते हुए कॉर्नर से ड्रैग करेंगे अंदर की तरफ और इसे यहाँ पे सेट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे और अब यहाँ पे कंपनी का नाम टाइप करना है। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे और फिर यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ से 10 पीटी सिलेक्ट कर लेंगे और फिर यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ से बोल्ड सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद कंट्रोल की को होल्ड करते हुए टी की प्रेस करेंगे और इसे यहाँ पे सेट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करना है और अब यहाँ पे टैगलाइन टाइप कर लेंगे और फिर यहाँ पे क्लिक करेंगे और अब यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ से 6 पीटी सिलेक्ट कर लेंगे और फिर यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ से रेगुलर सिलेक्ट करना है। इसके बाद कंट्रोल की को होल्ड करते हुए टी की प्रेस करेंगे और इसे यहाँ पे सेट कर लेंगे। फिर यहाँ पे क्लिक करेंगे और अब यहाँ पे क्लिक करेंगे और फिर यहाँ पे हैश कोड टाइप कर लेंगे 348AFF। इसके बाद ओके पे क्लिक करना है। आप देख सकते हैं हमारे विजिटिंग कार्ड का फ्रंट साइड डिजाइन हो गया है। अब हम इसका बैक साइड डिजाइन करेंगे तो इसके लिए फाइल मेन्यू में जाना है, न्यू पे क्लिक करना है और यहाँ पे विड्थ 3.5, हाइट 2 रखेंगे, इंच में ही रखना है, रिजोल्यूशन 300 रखेंगे, colour mode RGB colour selected है, बैकग्राउंड कंटेंट्स व्हाइट सिलेक्टेड है। इसके बाद ओके पे क्लिक करना है। अब इसे स्क्रीन में फिट करने के लिए कंट्रोल की को होल्ड करते हुए 0 की प्रेस करेंगे। अब हमने जो फ्रंट में डिजाइन बनाया था वो सेम डिजाइन हमें बैक में भी चाहिए तो इसे फ्रंट से ही उठा लेंगे। इसके लिए हमें पहले रेक्टेंगल वाली लेयर को सिलेक्ट करना होगा, तो रेक्टेंगल 1 को सिलेक्ट करना है। इसके बाद कंट्रोल की को होल्ड करते हुए रेक्टेंगल 2 को सिलेक्ट करेंगे। दोनों।
दोनों लेयर सिलेक्ट हो गई। इसके बाद यहाँ से मूव टूल सिलेक्ट करना है और फिर ऑल्ट की को होल्ड करते हुए इसे यहाँ से ड्रैग करेंगे और फिर दूसरे टैब में होल्ड करना है और अब शिफ्ट की को होल्ड करते हुए यहाँ पे ड्रॉप करेंगे। और अब यहाँ पे कंपनी का लोगो, नाम और टैगलाइन सेट करना है जो कि हमने फ्रंट में दिया था, तो इसे भी हम यहीं से उठा लेंगे। तो पहले इनकी लेयर सिलेक्ट कर लेंगे, टैगलाइन वाली लेयर पे क्लिक करना है और फिर शिफ्ट की को होल्ड करते हुए लोगो वाली लेयर पे क्लिक करेंगे। तीनों लेयर सिलेक्ट हो गई, आप देख सकते हैं। और अब ऑल्ट की को होल्ड करते हुए यहाँ से इसे ड्रैग करेंगे, दूसरे टैब में होल्ड करना है और फिर यहाँ पे ड्रॉप कर लेंगे। इसके बाद कंट्रोल की को होल्ड करते हुए टी की प्रेस करेंगे और इसे यहाँ पे सेट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करना है और अब यहाँ से टाइप टूल सिलेक्ट कर लेंगे और फिर यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे वेबसाइट का यूआरएल टाइप कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करना है और अब कंट्रोल की को होल्ड करते हुए टी की प्रेस करेंगे और इसे यहाँ पे सेट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करना है। आप देख सकते हैं हमारे विजिटिंग कार्ड का बैक साइड भी डिजाइन हो गया है। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही।
So friends, I hope you like this video. If you are a new visitor, then please subscribe to this channel and press the bell icon.